अक्सर मैंने देखा है मेरी जो फ्रेंड्स हैं और मेरे जो सगे संबंधी हैं, वो मेरे से बहुत इंस्पायर हो जाते हैं quilt बनाने के लिए। और हर एक का ये होता है कि हमारे घर में इतने सारे कपड़े पड़े हैं तो चलो हम तेरे पास आते हैं और तू हमें सिखा कुछ एक अच्छा इंटरेस्टिंग पैटर्न और हम हम भी quilt बनाएंगे। फिर जब वो मेरे घर आते हैं अपना थैला भर के fabrics का, तो मैं रियलाइज़ करती हूँ कि वो fabrics कितने अलग हैं। तो जब हम पीसिंग कर रहे हैं, जब हम पैच वर्क कर रहे हैं, तो वो फिर वो कोऑर्डिनेट नहीं होता। तो मैं एक जस्ट रन थ्रू आपको देना चाह रही हूँ कि जैसे अब ये नायलॉन है, ये नेचुरल फाइबर नहीं है, ये बहुत पतला है, ये देखिए कितना सॉफ्ट है, ये सिंथेटिक है। तो अगर आपको इसके साथ काम करना है तो मेक श्योर कि आपके जितने fabrics हैं वो उसी में चलें। ध्यान रखिएगा कि जो भी आपने fabrics यूज़ करने हैं पीसिंग में, पैच वर्क में, डिज़ाइन में, वो एक जैसे होना चाहिए, जिसको कंस्ट्रक्शन बोलते हैं कि उसकी कंस्ट्रक्शन, उसके ये जो यान है, उसके जो रेशे हैं, ये रेशे जो हैं वो एक जैसे होने चाहिए। किसी का मोटा भी है, देखिए अगर आप सोचिए कि अगर मैं ये fabric और ये fabric साथ में रखूं, आप देखिए ये कैसे ड्रूप कर रहा है, ये कितना सॉफ्ट है एकदम नीचे हो रहा है, ये थोड़ा स्टिफ है क्योंकि ये थिकर है, ये मोटा है और इसमें दूसरे तरह के नायलॉन्स के केमिकल्स मिक्स हुए हुए हैं, तो ये साथ में हो ही नहीं सकता, ये एकदम टेढ़ा मेढ़ा you know shred हो जाएगा। तो इसके लिए ये ये थोड़ा टफ है। अब ये देखिए आपके घर में जैसे अपहोल्स्ट्री मेरी फ्रेंड के घर में बन रही थी, तो उसने कहा मेरे पास इतना अच्छा मोटा कपड़ा है, पर जब मैंने देखा तो उसकी भी कंस्ट्रक्शन, उसकी भी जो टेक्सचर है, सॉरी अबाउट this, वो बहुत ही डिफरेंट था। आप देखिए ये ये कपड़े को देखिए, ये फ्लैनल है, ये कॉटन है, लेकिन थिक कॉटन है, ये प्योर कॉटन है। ये जो यान है, इसके जो धागे हैं, इसके जो रेशे हैं, ये आप रेशे अगर ध्यान से देखें तो ये कितने थिक है, तो ये थिक रेशा है, लेकिन आप इसके साथ अगर कंपेयर करें तो कितना फ़र्क है। ये एक सिंथेटिक वेलवेटी fabric है, ये एक you know cotton है मोटा, ये साथ में बिल्कुल ठीक नहीं बैठते, तो ये श्रिवल हो जाएगा। ये पर्दा है, ये पर्दे का कपड़ा है। तो आपको अपने प्रोजेक्ट के लिए जब डिसाइड करें आपकी fabrics, तो आप मेक श्योर करिए कि एक जैसे fabrics हो, एक ही फैमिली के हों। अब जैसे अगर आपने सिल्क्स में आना है, ये देखिए अब ये प्योर सिल्क है ये वाला, और ये टसर सिल्क है। फिर आप देख रहे हैं कि उसमें फ़र्क है, आप नहीं उसको एक साथ कर सकते। ये बहुत पतला है, ये बहुत डायफिनस fabric है, आप उसको देखिए उसमें से आपको दिखता है, वेरएज ये थिक fabric है। So this is raw silk, this is pure silk. तो ये एक साथ थोड़ा सा दिक्कत होगी। अगर आपको पतले fabrics आपके पास बहुत सारे हैं, जैसे एक जैसे हैं ये, जैसे एक ये है, अब ये एक्चुअली देखा जाए तो ये ऑर्गेंडी है, ऑर्गेंडी नॉर्मली आप उससे quilt नहीं बना सकते, you know, क्योंकि ये नॉर्मली ट्रेडिशनली, अ, जो गाउन्स होती थी उसके नीचे का जो लाइनिंग होता है, जिसको कैन कैन बोलते हैं, जिसको फूला फूला बना के, ये उसके लिए यूज़ होता था टिपिकली। हाँ, एक ज़माना था कि हम लोगों ने, बिकॉज हम एक, अ, वार्म कंट्री हैं, तो हमने इसकी साड़ियाँ बहुत पहनी हैं, हमारी मम्मीज़ ने और दादीज़ और नानीज़ ने। एक ज़माना था and we were very comfortable with organdy saris, but this is the background. तो अब उसके साथ आप quilt कैसे बनाएंगे? So clear, you know, see through, इसके साथ नहीं बन सकती है। सिमिलरली आप देखिए, ये, ये अब नया चला है लिनन, तो ये बड़ा रफ है। अगर आपको बनाना है डेफिनेटली आप बना सकते हो, लेकिन थोड़ा मेहनत ज़्यादा पड़ेगी और आपको फिर मैच जो करना है फैब्रिक, इसको जो मिलाना है वो फिर इसी फैमिली से लीजिएगा। कुछ लोग जीन्स के साथ बहुत कुछ करते हैं, देन मेक श्योर कि सारे आपके डेनिम्स हों, यू नो, डेनिम्स के साथ ही चलिए, don't mix up. Can you imagine आप डेनिम और सिल्क को साथ में रखेंगे तो कैसे, यू नो, इट, ये फाड़ देगा, ये सिल्क फट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। आयनिंग में भी बड़ी दिक्कत होगी। एक अगर आपने नायलॉन यूज़ किया और एक आपने कॉटन किया, अब आप उसको आयन जब करेंगे तो ये तो जल जाएगा उस टेम्परेचर में, और इसके लिए आपको हाई टेम्परेचर चाहिए। तो आपको उस, उससे आपका प्लान करना है fabrics, यू नो। अब ये अब नया हम लोग टिश्यूज़ यूज़ करने लगे हैं, इसकी देखिए आप कितने ज़्यादा वो श्रिवल होता है, कितना फ्रे होता है, ये वर्ड को कहते हैं फ्रेइंग, ये हर वक्त रेशे निकल रहे होते हैं। तो आप अगर क्वार्टर इंच सीम अलाउंस भी यूज़ करेंगे फिर भी ये बहुत जल्दी खुल जाएगा, तो ये रहेगा ही नहीं। ये थोड़ा थिकर क्वालिटी है, may be this may work. कुछ लोग हैं वो, वो टी शर्ट का कपड़ा ले आते हैं। अब ये सॉरी मैं बहुत पुरानी टी शर्ट का पीस है, इसको मैं पेंट करना चाह रही हूँ, लेकिन आप देखिए ये, ये स्ट्रेच करता है। You can't make a quilt with this. या तो आप सारी ये ही मटेरियल से यू नो लेने की कोशिश करिए तो शायद इट विल वर्क। हम लोग इसको you know typically in India we call it hosiery कपड़ा, लेकिन इनके अलग-अलग वेट्स होते हैं, अलग-अलग थिकनेसेस होती हैं। मैं उसके बारे में आपको नहीं बता रही क्योंकि why to confuse you, but my only suggestion is कि आप, अ, एक स्टैंडर्डाइज कंस्ट्रक्शन का फैब्रिक लीजिए, normally world over, and that includes Simply Beautiful. हम जो क्विल्टर्स हैं, we, we like natural fabrics, we like natural cotton fabrics. Cotton is what we are really fond of. And cotton में भी जो कंस्ट्रक्शन इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट आप कहेंगे तो उसको पॉपलिन, जिसको हम पॉपलिन कहते हैं, और अगर टेक्निकल वर्ड यूज़ करना है तो वो फोर्टी फोर्टी काउंट होता है। ये जो यार्न है, ये जो रेशा है, ये, ये जो यू नो जिसको ताना बाना या वॉप एंड वेफ्ट बोलते हैं, वो जो साइज है धागे का वो फोर्टी होता है। तो फोर्टी फोर्टी की कंस्ट्रक्शन है और पॉपलिन हमारी जो होती है वो फोर्टी फोर्टी होती है। तो ये सारे poplins are popular world wide, internationally and in Simply Beautiful. We are very strict, and Simply Beautiful में तो हम डाइज का भी बहुत ध्यान रखते हैं। There are so many dyes that are not good for the skin and that are banned in some countries. You know, they are called azos. So azos are completely banned, naphthol based dyes are banned. So we make sure every fabric is lab tested and Make sure that the certification tells us clearly कि it is azo free. So आपको ध्यान रखना है। And this is the medium, you know, poplin, this construction of fabric is the most popular. आप देखेंगे most of the quilts that hobbyists make are made with cottons and poplins. So that is what it is. And the other thing you have to remember is कि you see it's a printed कपड़ा, तो उसके बैक और फ्रंट में आपको बहुत क्लियरली डिस्टिंक्शन पता चलेगी कि ये क्लियर राइट साइड है और ये रॉन्ग साइड है। लेकिन जब आप यार्न डाइड fabric यूज करेंगे जिसमें पहले धागे को रंगा गया है, यार्न को रंगा गया और फिर उसको वीव किया गया है, बुना गया है, तो उसमें तो राइट एंड रॉन्ग है ही नहीं। लेकिन जो fabric आपने प्रिंटेड लिया है उसमें आपको बहुत क्लियरली पता चलेगा what is the wrong side and which is the right side. तो ये you know थोड़े थोड़े पॉइंट्स हैं, but as a quilter if you have a foundation, and I think this is good enough, इससे ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है research, because yeah we can do a PhD in fabrics, but this is enough. But आप जस्ट बी माइंडफुल के when you plan your project आप कौन से fabrics मैच कर रहे हैं और किसके साथ कर रहे हैं, not just in the look but in the construction. ये जो मैंने आपको टेक्सचर्स बोले, they call the construction of the fabric, तो आप उसका ध्यान जरूर रखिए।